हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से test of gases के लेक्चर सीरीज पार्ट नंबर टू में। दोस्तों, प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने हाइड्रोजन गैस की टेस्टिंग किस तरह से करते हैं उसे देखा था। आज के इस लेक्चर में हम लोग oxygen gas की टेस्टिंग किस तरह से करते हैं उसे देखने वाले हैं। अर्थात अगर किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान oxygen gas निकल रही है तो इसकी पहचान किस तरह से करेंगे उस चीज़ को देखेंगे। इसकी पहचान देखने से पहले आइए समझते हैं कि oxygen gas की क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं। Oxygen gas कलरलेस, ऑर्डरलेस और टेस्टलेस होती है, मतलब इसमें किसी तरह का कलर, गंध या स्वाद नहीं पाया जाता। ये कंबशन प्रोसेस को सपोर्ट करती हैं, अर्थात दहन की प्रक्रिया में चीज़ों को जलने में हेल्प करती हैं। स्लाइटली सोल्यूबल होती हैं वाटर में, ये नॉन कंबस्टिबल होती हैं और नॉन फ्लेमेबल होती हैं, अर्थात ये ना ही दहनशील हैं और ना ही ज्वलनशील हैं। जब आप हवा में माचिस की तीली जलाएंगे तो हवा में आग नहीं लगती। इससे पता चलता है कि जो oxygen gas है वो ना ही कंबस्टिबल है ना ही फ्लेमेबल है, लेकिन इसके बावजूद भी oxygen gas कंबशन प्रोसेस को हेल्प करती है, उसका सपोर्ट करती है। ये रूम टेम्परेचर पे गैसेस फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं, ये हवा से थोड़ी डेंसर होती हैं और ये पुअर कंडक्टर होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के। ये सभी जीवों की लाइफलाइन होती हैं, इनके बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। अब आप कमेंट करके बताएं कि कंबशन प्रोसेस के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी ज़रूरी होती हैं और oxygen gas का इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है। अब आइए हम लोग आगे समझते हैं कि oxygen gas का निर्माण किस किस रिएक्शन में देखने को मिलता है। Oxygen gas का फॉर्मेशन बहुत तरह के केमिकल रिएक्शंस में हमको देखने को मिलता है। जैसे कि आप अगर मेटल नाइट्रेट्स को हीट करेंगे, पोटेशियम क्लोरेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट या पोटेशियम परमैंगनेट या हाइड्रोजन पेरोक्साइड्स या बेरियम पेरोक्साइड्स या दूसरे जो अदर ऑक्साइड्स हैं जैसे कि सिल्वर के ऑक्साइड, लेड के ऑक्साइड्स, तो आपको oxygen gas का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। सबसे जो इम्पोर्टेंट है वह है इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर। आप जब पानी को इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा तोड़ेंगे तो आपको हाइड्रोजन गैस और oxygen gas बनता हुआ दिखाई देगा। हमने इसके बारे में प्रीवियस लेक्चर में भी पढ़ा है, क्लास टेंथ के लेक्चर में भी पढ़ा है। अगर आप नहीं जानते हैं इस चीज़ को आप वहाँ पे देख सकते हैं मेरे प्लेलिस्ट में जा करके। तो हम लोगों ने क्या किया था कि वाटर के अंदर से जब इलेक्ट्रिसिटी पास कराई थी, वाटर एक पुअर कंडक्टर होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का, तो इसकी कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम लोग थोड़ा सा एसिड मिला देते हैं, डाइल्यूट एसिड मिला देते हैं ताकि इसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाए। तो जब हम लोग वाटर से इलेक्ट्रिसिटी पास कराए थे तो एच टू गैस और ओ टू गैस निकली थी। एच टू गैस हमें कैथोड पे बनती दिखाई दे रही थी और ओ टू गैस हमें एनोड पे बनती दिखाई दे रही थी। तो ये जो oxygen gas है इसी की टेस्टिंग हमें करनी है। बहुत तरह के केमिकल रिएक्शंस और भी हैं, जैसे कि आप अगर मेटल के नाइट्रेट्स को डिकम्पोज करेंगे तो आपको oxygen gas निकलता दिखाई देगा। जैसे कि अगर सिल्वर नाइट्रेट को हीट करेंगे आप, हीट करेंगे तो आपको सिल्वर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स और oxygen दिखाई देगा। उसी तरह से कॉपर के नाइट्रेट्स को हीट करेंगे तो कॉपर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और oxygen दिखाई देगा। उसी तरह से लेड नाइट्रेट को हीट करेंगे तो आपको लेड के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और oxygen निकलता दिखाई देगा। उसी तरह से हाइड्रोजन पेरोक्साइड को जब हीट करेंगे आप तो आपको वाटर और oxygen आपको बनता दिखाई देगा। उसी तरह से लेड ऑक्साइड को हीट करेंगे तो पी बी ओ और ओ टू आपको बनता दिखाई देगा। उसी तरह से सिल्वर ऑक्साइड को आप सॉरी मरकरी ऑक्साइड को आप जब हीट करेंगे तो आपको मरकरी और ऑक्सीजन आपको दिखाई देगा। तो इन सभी केसेस में आप क्या देख रहे हैं कि oxygen gas रिलीज हो रही है। अब इस oxygen gas को किस तरह से पहचान करेंगे, कैसे पता लगाएंगे कि ये oxygen gas ही है? तो इसके लिए हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं, आइए उन तरीकों को समझते हैं। Oxygen gas की टेस्टिंग के लिए सबसे पहला जो तरीका हमारे पास है वह कहलाता है glowing splint test. Glowing splint test, इस टेस्ट में हम लोग ग्लोइंग स्प्लिंट का यूज़ करते हैं। स्प्लिंट बेसिकली लकड़ी के बने होते हैं और सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं, काफ़ी लंबे होते हैं। इनका इस्तेमाल हम लोग गैसों के टेस्टिंग के लिए भी कर सकते हैं और काफ़ी गंतव्य स्थानों तक आग लगाने के लिए भी कर सकते हैं। हम लोग इस टेस्ट में एक ग्लास ट्यूब लेते हैं। इस ग्लास ट्यूब में हम लोग ऑक्सीजन को ट्रैप करके रखते हैं। अभी आपने देखा कि बहुत सारे केमिकल रिएक्शन हो रहे थे, जैसे कि अगर मान लेते हैं वाटर के इलेक्ट्रोलिसिस का एग्जांपल लें, इलेक्ट्रिसिटी पास कराने पर वाटर के अंदर से हमें हाइड्रोजन गैस मिली थी और oxygen gas मिली थी। इस oxygen gas को हम लोग क्या करते हैं, ग्लास ट्यूब में ट्रैप करके रख देते हैं और स्टॉप कॉक से, ये हमारा स्टॉप कॉक है, तो स्टॉप कॉक से उसको कंट्रोल करते हैं ताकि ये गैस बाहर वापस ना निकल सके। अब हम लोग क्या करते हैं, एक स्प्लिंट लेते हैं जो कि बुझा हुआ है, हालांकि इसमें थोड़ा सा हीट बचा हुआ है। जैसे ही हम लोग इस स्टॉप कॉक को खोलते हैं और ग्लास ट्यूब से ऑक्सीजन को निकलने देते हैं, आप पाएंगे कि जो स्प्लिंट है वो काफ़ी ज़्यादा ग्लो करने लगेगी, पहले से ज़्यादा ब्राइटनेस इसके अंदर आ जाएगी। तो आप सवाल उठाएंगे कि सर ऐसा क्यों, मतलब इतनी ज़्यादा ब्राइटनेस क्यों शो कर रहा है वो, एक नॉर्मल ब्राइटनेस को शो करना चाहिए, इतनी ज़्यादा ब्राइटनेस क्यों शो कर रहा है? तो पहला मतलब रीज़न इसके पीछे क्या है उस चीज़ को समझते हैं। हमारे इन्वायरमेंट में हम लोग जानते हैं एयर है, तो एयर में एयर जो है मिक्सचर ऑफ gases है। ऑक्सीजन इसमें 21% के आसपास होता है, नाइट्रोजन की बात करिए तो 78% के आसपास होता है और 1% के आसपास अदर gases होते हैं। अदर gases में कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, आपके जेनन, आर्गन, हीलियम, ये सब gases पाई जाती हैं। तो यहाँ पे एयर में जो कंसंट्रेशन है ऑक्सीजन का वो काफ़ी कम है in comparison to glass tube में जो ऑक्सीजन है। यहाँ पे प्योर ऑक्सीजन है ग्लास ट्यूब के अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है। जब इस स्टोव को खोला जाता है तो सारा का सारा ऑक्सीजन एक ही समय में बहुत ही अधिक मात्रा में बाहर निकलता है, जो इस स्प्लिंट को और ज़्यादा ग्लोनेस प्रोवाइड कराता है, काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस इसके अंदर आ जाती है। तो आपने सीखा कि ये कितना ज़्यादा ग्लो किस लिए कर रहा है। ये ग्लोनेस बताती है कि oxygen gas अंदर में थी, अर्थात ये कंबसन को सपोर्ट करती है हमारी oxygen gas, और इस वजह से ये ग्लोनेस और ब्राइटनेस दिखा रही है। ये हमारा पहला तरीका हो गया। आइए दूसरा तरीका के बारे में समझते हैं। दूसरे तरीके में हम लोग लिटमस पेपर का यूज़ करते हैं। हम लोग एक लिटमस पेपर लेते हैं, आप ब्लू लिटमस या रेड लिटमस पेपर ले सकते हैं। थोड़ा सा इसे मॉइस्ट कर देंगे, भिंग भिंगा देंगे। इसके ऊपर हम लोग oxygen gas पास कराएंगे तो आप पाएंगे कि इस पेपर में किसी तरह का चेंजेस नहीं आ रहा है, नो चेंजेस आकर, कोई भी चेंजेस आकर नहीं होती है। तो इससे पता लगता है कि जो ऑक्सीजन है वह न्यूट्रल होती है towards litmus paper. Litmus paper के अधीन ये क्या होती हैं, न्यूट्रल बिहेवियर शो करती हैं। तो ये दो तरीके हो गए जिसके द्वारा हम लोग Oxygen gas की टेस्टिंग करते हैं। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हों कि स्प्लिंटर मेथड के द्वारा कैसे हम लोग Oxygen gas की पहचान करते हैं और वो इतना ज़्यादा ब्राइटनेस क्यों शो किया। अगर किसी तरह का दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching my videos. अगर आपको ये video अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.